शेर मदीना जद में तकेया ठंड पे गई विच मेरे सीने बुत में लेके आ गई सादक अखा रे गया शेर मदीने शेर मदीना शेर मदीना जद में तकेया ठंड पे गई विच मेरे सीने बुत में लेके आ गई सादक अखा रे गया शेर मदीने जी इसी के साथ अस्सलाम आलाइकुम पाकिस्तान उमीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे मुझे तो आप लोग अभी तक जान ही चुके हैं मैं हूं मैकी सर्फी की आज मैं आपके पास मैकी सर्फी विलॉग में न्यू विलॉग लेकर हाजिर हुई हूं आज हम बनाएंँ गोल गपे areale , आज हम बनाना प्याप इसके लावा भी रुदिन चर्टनी वी बतायेंगे कंगे चले कछता पानी चले को बनाना स्टा करते इसे पहले हम इसके लिए आटा ग५न लेते हैं बिर्समल्लाel रखमनरहिम जासा कि गुल गुप्पय बना रह रहे हैं ते इसलिए हम गप्य यह जाए सूजी को संघ झीज मेत्कपर हम इसलिएन में रंद और पंध सूजी Дज पर आता रिक रस दोड़ा है वंग ले लीडेर नमक ले लिया है और यह हमने पानी गरम करके रखा ऑगा है बिल्कुल नीम गरम ताके सें पुछ अपनी सुजी गून लेते हैं थोड़ा थोड़ा साहम इसमें डालते जाएंगे और गपों के लिए हम इसको रैडी कर लेते हैं ज्यादा पानी अड़ेंग कुछ इस तरीके का हो गया है अब भी इसमें यह सूजी जोंसी है यह आपको दानेदार नजर आ दी होगी क्योंकि यह हमने सूजी गुंदी है इस वजा से इसको हम 10-15 मिनट के लिए भी ऐसे ही रखेंगे उसके बाद एक तफा इसको फिर निकाल लेंगे और एक तफा फिर गुन लेंगे अब हम इसको इसमें डाल कर रख छोड़ेंगे और हम इसकी वो बनानी शुरू करेंगे गोल-गोल पेड़े ताकर जिससे हम गपे बना सके हैं तो बिसमिल्लाय रख्माल रर्म दोसी तरफ हम अपनी सबस चटनी रइडी कर लेते हैं इसमें थीन से चार सबस पिदीन लिया है इसको निकाल लें यह जैसा कि आप देख शोके हैं हम इसके उड़ा गूंद करते हैं इसके लेवार लिया है इसके इस तरह बेलन लिया है और इसके एलावा यह हमारा आटा जो बनका रैडी हो चुक है अब हम इसके गपे बनाना स्टार्ट करते हैं इस तरह से अपने हाथों को थोड़ा सा डस्ट कार लेंगे और इसके पर सारा थोड़ा डस्टिंग मैदा कर लेंगे एक पेड़ा लेंगे जी तो यह देखें हमने इसको बिल्कुल पतला सा बेल लिया है यह देखे कुछ इस तरीके से इसकी जी तो अब हम इसके गपे बनाना स्टार्ट करते हैं जी तो हम अपने गपों का साइज यह रखेंगे आप कोई भी ढखन ले सकते हैं इसके लावा अगर आपके पास कटर हो गोल वाला तो वो भी ले सकती है मेरे पास कटर मजूद नहीं था इसलिए मैं यह देखन ले लि तब तक कवी असठेश हो के जर्डेस अम तब तक आजने भी हो जती हिसी तरीकेसे हम अपने तब-टक हो रहां बना लेते हैं फिर हम आप की देखे जिखे लिए हमने अपने सारे हम-जे वी त्यार का लिया अब ने को बेर लियां अब मुनी को फराइ करते हैं इसमें फीक इ तो यह देखे हमारा बहुत खूबसूरत सा गपा बनकर रैडी हो चुका है अब इसको हम निकालते हैं यह देखें जो इसी तरीके से हम अपने सारे गपे रैडी काड़ लेंगे अब मुझा अब एगल रैडी कालेते हैं चाहट के लिए हमें मैं थोड़ा नदीग से आथ पॉपमें चीजे दिखाती हूँ अब यह चनली है इसके इलाबा हमें टमातर कर लिए हमें इसके बाद भी चाथनी के रैश्पी हमने हम वक्ता दिय है यह जह हमारे बास ओनिया तो पहले हम इसमें हालू डाल लेते हैं और फिर इसमें हम चने एड़ कार लेते हैं इन दोनों चीजों को मिक्स कर देंगे और ये दोनों चीजें भी इसमें एड़ कर देंगे इसमें हम अस्पेजाइका चार मसाला एड़ कर देंगे थोड़ा सा नमक एड़ कार लेंगे और थोड़ी सी रैट चिली इसमें एड़ कर लेते हैं यह हमारी चनाचाट चोंसी है यह जो हमने उसमें एड़ करनी है यह बनकर रैडी हो चुकी है अब हम दढी एड़ कर लेते हैं दढी हम एड नहीं करेंगे दढी हम अलाग से रहधेंगे के देखे जिए हमारी चनाचाट बनकर रैड़ी हो चुकी है listen, दढी को हम अच्छे तरीके से बीट कर लेते है थो यह देखें हमने पानी ले लिया है ये पानी थंडा करने के लिए रग्या हुआ था, ये जो हम रただ कि अमली जटनी के बनाए थी, इमली को वै गुवाय कर लिया था, बोर अच्हे तरीके से गुट्लियों से उतार लिया था और उसमें थो सा गुड एडिक कर लिए दुट के य अवने हमने की जटनी बना दी थी इस इमली के चटनी में से दो चबच हमने इसमें एड़ किया, यह साधा पानी था, यह हमने इसमें एड़ कर दिया है, और पानी लेकर उसमें, इसमें हम थोड़ा सा च्याट मसाला एड़ करेंगे, हम टाटरी एड़ नहीं करेंगे, क्योंकि हम घर में यूज़ का रहे हैं, तो बिसमिल्ला राखमानुराहीम आपको दिखा चुके हैं और अपने गोलगर पर राड़ी कार चुके हैं अब हम इंको टेस्ट कर ने के लिए बुलाएंगे इस यू यू यल समरा आओ इधर बिटा टेस्ट कर बताओ किस तरह के बने है उस्ट पढ़े इसमें यह डालो पते हैं आपको भी अच्छा मुझे नहीं था पता है अच्छा यह हमने एड कार दिये अच्छा चलो बाले आप बिसमिल्ला पड़ो तब तक मैं आपका गोलगर पर एड़ी करती हूं यह डाली थोड़ी सी यह मज़े की लगती है इसके बाद थोड़ी सी यह डालूँगी इसके बाद यह जो बैटा लाइव गोलगर पे खाते है न वो ऐसी खातने हैं यह डालूँगी पानी डालने नहीं चलो सहीँ कोई मसला में येलो नहीं नहीं तेस्ट करो ना अच्छा आप खाली खालो आप खाली टेस्ट कालो शारा खाने यह लो यह खा कर मुझे बताना के किस तरह का बने है असम्राब आप ने खा ली है बताओ किस तरह के बने है यह बहुत करेंजी बलेंड बहुत मज़ेदा बने है बजार सब रचे है चलो फिर देखे थम्स अप काट दो असम्राब बने है